हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग फ़ोटो हाइड कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपको फ़ोटो हाइड करना है, अगर आपके फ़ोन में कुछ पर्सनल फ़ोटोज़ वगैरह है गाइस जिनको आप लोग छिपा के रखना चाहते हो, आपको जो फ़ोटो का एल्बम हो, फाइल मैनेजर हो या गूगल फ़ोटो, कहीं पर भी उन फ़ोटोज़ को शो नहीं करना है। आपको जो उन फ़ोटो को पूरा छिपा के रखना है ताकि यहाँ पर से कहीं पर भी वो फ़ोटो ना दिखे, आप ही जो है सिर्फ उन फ़ोटो को देख पाएंगे पासवर्ड वगैरह डाल के। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में फ़ोटो को जो हाइड कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ़ोटो हाइड करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी का, तो इस प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इस प्राइवेट सेव का, तो इस प्राइवेट सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको पैटर्न देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका प्राइवेसी पासवर्ड होता है गाइस, उस प्राइवेसी पासवर्ड को आपको डालना है। डालते ही इमेजेस एंड वीडियोस का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद प्लस का ऑप्शन आएगा, प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको फ़ोटो शो हो जाएंगे। तो जिस भी फ़ोटो को आपको हाइड करना है उन फोटो को आप लोग यहाँ पर से सिलेक्ट कर लीजिए। बहुत सारे फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हो एक साथ में। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर जो ये राइट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही जो फोटो है गाइस यहाँ पर ऐड हो जाएगा और जो जो फोटो आप लोग यहाँ पर ऐड करके रखोगे गाइस वो फोटो आपको आपके फ़ोन में कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में आप लोग फ़ोटो हाइड कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।